आज आपके क्लास टेंथ के परीक्षार्थियों का अक्टूबर वाले मासिक परीक्षा का ये अंतिम दिन है। आज आपका मैथ का और अंग्रेजी विषय का एग्जाम होगा। दोनों विषय का प्रश्न पत्र हम लोग ऑब्जेक्टिव पूरा डिटेल में, मैं मैथ का भी ऑब्जेक्टिव और आपको पूरा डिटेल में समझाया हूं और अंग्रेजी का भी चर्चा कर चुके हैं। सब्जेक्टिव तो मैं इसी वीडियो में दोनों विषय का, मैथ का और आपको अंग्रेजी का, दोनों का मैं सब्जेक्टिव प्रश्न पूरा आपको समझा दे रहा हूं, तो ध्यान से अंत तक देखिएगा, ठीक है। ऑब्जेक्टिव की चर्चा हम लोग पीछे कर चुके हैं, अगर क्लासेस नहीं देखेंगे तो चैनल को सब्सक्राइब करके देख लीजिए, क्योंकि काफी शानदार शानदार प्रश्न पूछा गया था। किस प्रश्न का उत्तर कौन सा होगा, कैसे आप इसको सॉल्व करेंगे, पूरा मैं आपको डिटेल में सिखा चुका हूं। चलिए मैं लेकर चलता हूं सीधे आपको सब्जेक्टिव प्रश्न पे। तो यहाँ पे देखिएगा सब्जेक्टिव प्रश्न, ध्यान से समझेंगे। इसी वीडियो में अंग्रेजी का भी आपको सब्जेक्टिव समझाऊंगा। तो यहाँ पे लघु उत्तरीय प्रश्न एक से दस तक पूछा गया, पांच का जवाब देना है। अब देखिए यहाँ पे करें कि अपरिमेय संख्या इतना का गुणनफल ज्ञात करें, तो ये आसान प्रश्न है, सेम प्रश्न नाइन्थ में भी पूछा गया। तो A plus B into A minus B के होल मतलब A plus B into A minus B करेंगे तो A square minus B square पर आसानी से निकाल सकते हैं, ठीक है। यहीं पे दिखाई दे रहा है कि तीन तीन का नौ दूनी अठारह और यहाँ पे हो जाएगा दो दूनी चार तीन बारह, तो देखिए छह आंसर आ जाएगा। तो ये आसानी से हम लोग बना सकते हैं। आगे मैं बनाया हूँ वो भी मैं आपको समझाऊंगा। अब करें इसका विवेचक निकालिए, कोई पांच ही बनाना था तो ये भी आप बना सकते हैं। डी बराबर क्या होता है, B square minus four A C, इसे मान आप निकाल सकते हैं। अच्छा कह रहा है द्विघात समीकरण इतना का मूल निकालिए तो छह को तोड़ दीजिएगा, तीन दूनी छह, और यहाँ पे लिख दीजिएगा तीन में से दो जाएगा तो एक एक्स हो जाएगा, तो ऐसे भी आप आंसर इसका निकाल सकते हैं। यहाँ पे कह रहा है ये भी आप बना सकते थे, मूल की प्रकृति ज्ञात कीजिए, मतलब वही d बराबर B square minus four A C निकाल कर, और अगर d का मान मान लीजिए जीरो के बराबर आता है तो आप कह देंगे मूल वास्तविक और समान होंगे, और d का मान अगर जीरो से छोटा आएगा तो कहेंगे कोई वास्तविक मूल नहीं, और d का मान जीरो से बड़ा आएगा पॉजिटिव आएगा तो कह देंगे वास्तविक और अलग अलग मूल होगा। तो ये भी आप बना सकते थे। Sine theta P by S दिया है तो सेक थीटा आप आसानी से निकाल सकते थे, बी पी बाई एस दिया है तो बी का मान निकाल कर आप बता सकते हैं। कॉसेक थीटा का मान कॉट के पद में भी आप लिख सकते हैं, पांच ही बनाना था तो यहीं तक आप बना सकते हैं, या उससे भी आसान इसमें से कोई प्रश्न छोड़ना है तो छोड़ दीजिए और पाइथागोरस प्रमेय का कथन लिख दीजिए जो हम लोग पढ़ते हैं, एच स्क्वायर बराबर P square plus B square. चाहे ये भी आप बना सकते हैं अर्धगोला का संपूर्ण पृष्ठ क्षेत्र पर तो थ्री पाई आर स्क्वायर करके और आर के जगह पर सात बैठा दीजिए, कितना आसानी से आंसर आ जाएगा। या इसको भी बना सकते थे गोला का आयतन तो four by three pi R cube करके और एक ही सेंटीमीटर करके, या इसको भी आप सॉल्व कर सकते हैं, ये अल्फा माइनस बीटा में संबंध स्थापित करेंगे नब्बे डिग्री आ जाएगा। तो ये काफी आसान था, कोई पांच आप बना लीजिएगा। आगे मैं आपको पांच सॉल्व किया हूं वो भी मैं आपके लिए दिखाऊंगा, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए दीर्घ उत्तरीय प्रश्न जो है मैथ में वो इस तरह पूछा गया कि इसमें से तीन प्रश्नों का आपको उत्तर देना था। तो यहाँ पे आप चाहे तो ये जो है आपका d बराबर बी जो आपका द्विघात सूत्र है वो आपको सिद्ध करना था, तो ये भी आप स्थापित कर सकते हैं, या साइन थीटा को सभी त्रिकोणमितीय अनुपात का मान साइन थीटा के रूप में आप ज्ञात कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए रूट तीन को अपरिमेय सिद्ध करना था तो ये भी आसान था। या मैं क्या किया हूँ कि इसको अपरिमेय सिद्ध कर दिया और ये आसान आठ दशमलव चार से सिद्ध करने वाला था, इसको मैं सिद्ध कर दिया हूँ और इसका आंसर मैं आपको निकाल दिया हूँ कि घन की संख्या ज्ञात कीजिए। तो इसी में से तीन और इसमें से पांच मैं आपके लिए सॉल्व कर दिया हूँ। और चलिए मैं अंग्रेजी का भी आपको दिखा देना हूँ, ठीक है। उसके बाद मैं पूरा आपको उत्तर दिखाऊंगा कि किस रूप में आपके लिए उत्तर तैयार किया गया। ध्यान से देखिएगा, पहले अंग्रेजी की सब्जेक्टिव प्रश्न देखते हैं।
इसका भी ऑब्जेक्टिव जो आप देख रहे हैं इसकी चर्चा हम लोग कर चुके हैं। आपको अगर पूरा डिटेल में समझना है ऑब्जेक्टिव तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके देख सकते हैं। सब्जेक्टिव प्रश्न में देखिए एक से दस तक लघु उत्तरीय प्रश्न है, पांच का उत्तर देना है, सभी आपके बुक्स है, तो इसमें से मैं शुरू से ही लगातार पांच का उत्तर लिख दिया हूँ। यहाँ पे आप देख लीजिए, आप दस में से कोई भी पांच लिख सकते हैं। अच्छा, इसमें देखिएगा ग्यारह से पंद्रह तक जो है ये आपका लॉन्ग आंसर टाइप प्रश्न था, इसमें से तीन का उत्तर देना है तो एक पैराग्राफ था, ये मैं आपके लिए लिख दिया हूँ। अच्छा, और यहाँ पे एक लेटर था अपने मदर के पास लिखना था कि how labour never goes in in पे, तो ये मैं आपके लिए तैयार कर दिया। और ये तीसरा जो था एक आपके लिए यहाँ पे नोटिस लिखना था, वो भी मैं तैयार कर दूँ। आप चाहे तो ये भी दो में से कोई एक लिख सकते हैं। अब चलिए मैं दिखा दे रहा हूँ किस रूप में उत्तर है। तो पूरा आज के अंग्रेजी और मैथ दोनों का ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव देखने के लिए सिंपल से आपको अपने मोबाइल फोन का कोई भी ब्राउजर ओपन करके गूगल सर्च बॉक्स में आना है और इस चैनल का नाम A r carrier point type करके सर्च कीजिएगा। चलिए मैं आपको समझा दे रहा हूँ किस प्रश्न का उत्तर कैसे बनाया गया ताकि चीज़ें आपको स्पष्ट हो जाए। और जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपके सामने देखिए A r carrier point dot com website search करेंगे तो यहाँ पे सर्च रिजल्ट में आएगा। देख लीजिएगा जहाँ पे भी A R carrier point dot com website show कर रहा होगा इस वेबसाइट पर आपको सिंपल सा क्लिक कर देना। यहाँ पे ध्यान से समझिएगा मैं किस रूप में आपके लिए उत्तर तैयार किया हूँ। तो यहाँ पे ये ऑफिशियल वेबसाइट आपके सामने ओपन होगा और आ जाना है आपको क्लास टेंथ कैटेगरी में, और मैथ का देखना है तो मैथ वाले पे क्लिक कर दीजिए। अगर आपको देखना है यहाँ पे अंग्रेजी का तो अंग्रेजी वाले पे क्लिक कीजिए। जिस विषय का देखना है, जैसे मैं मैथ और अंग्रेजी दोनों पे आपके लिए क्लिक कर दिया ताकि मैं आपको समझा सकूँ एक एक चीज़। तो यहाँ पे देखिएगा जैसे हम लोग अंग्रेजी का यहाँ पे ओपन हुआ है तो मैं अंग्रेजी का आपको दिखा दे रहा हूँ कि पूरा प्रश्न पत्र है और यहाँ पे ऑब्जेक्टिव का उत्तर और सब्जेक्टिव में देखिए पाँच का उत्तर लिखना था तो यहाँ पे देख लीजिए ध्यान से, तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे एक दो और यहाँ पे नीचे की तरफ हम लोग बढ़ें, तीसरा है यहाँ पे चौथा पांचवा का उत्तर है और यहाँ पे तीन का उत्तर लिखना तो देख लीजिए एक दो तीन, तो इसमें तो कोई दिक्कत नहीं, यहाँ से आसानी से अंग्रेजी आप देखकर लिख सकते हैं। अच्छा, वहीं पे हम लोग मैथ की बात करें तो मैं मैथ पे भी आपके लिए क्लिक किया तो यहाँ पे देखिए मैथ है परीक्षा को लेकर एक एक जानकारी उसी तरह ओपन कर दिया। अब यहाँ पे ध्यान से समझिएगा किस रूप में प्रश्न पत्र है, यहाँ पे ऑब्जेक्टिव का पूरा उत्तर है। सब्जेक्टिव की बात करें तो सबसे पहले देखिए आपसे लघु उत्तरीय प्रश्न पूछा गया था, यहाँ पे देख लेंगे सबसे पहले क्या पूछा गया था आपसे, लघु उत्तरीय एक से दस तक, ठीक है, पांच का उत्तर देना था। अब अब यहाँ पे नीचे की तरफ हम लोग बढ़े तो यहाँ पे देख लीजिएगा पांच का उत्तर है, तो यहाँ पे पहला जो मैं आपको दिखा रहा था कि A plus B into A minus B पे, तो ऐसे आप सॉल्व कर दीजिएगा। दूसरा यहाँ पे डी का मान निकालना था वो भी यहाँ पे निकाला गया। तीसरा देख लीजिए जो मूल निकालना था वो है, और एक बार मैं आठ नंबर सॉल्व किया हूँ कि अर्धगोला का जो आपका आज संपूर्ण पृष्ठ क्षेत्रफल था, और फिर नौ नंबर हम लोग सॉल्व किए हैं जिसमें आपका यहाँ पे देख लीजिएगा कि गोला का मतलब कि आयतन पूछा था। तो ये आप इस तरह पांच इसी में है, तो इसलिए देख लीजिएगा ध्यान से एक दो तीन, अब अच्छा से आप एग्जाम में बनाइएगा चार पाँच, ऐसे ही मतलब आपको बनाना है। और फिर तीन आपको दीर्घ उत्तरीय प्रश्न सॉल्व करना था तो एक रूट तीन था, तेरह नंबर पे देखिए प्रश्न संख्या जो है इसको मैं सॉल्व किया, एक सिद्ध करने वाला था इसको सिद्ध कर दिया गया है, और एक अंतिम प्रश्न था इसको बना दिया गया। तो पूरा देखिए मैथ का और अंग्रेजी का, हिंदी और अब आपका ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव दोनों जो है A R career point dot com website पर आपको इस तरह आना है और क्लास टेंथ कैटेगरी में आइए, और अगर आपको मैथ का देखना है तो मैथ वाले पे क्लिक कीजिए और इंग्लिश का देखना है तो इंग्लिश वाले पे क्लिक करके यहाँ से देख लीजिए। तो पूरा उत्तर अपडेट हो चुका है, यहाँ से आकर जल्दी से देख लीजिए। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।